तो यार आज मैं आपको laptop बताऊंगा जो कि ओफिस पर के लिए बहुत तगड़े होने वाले हैं तो ज़्यादा समय खराब नहीं करते बात करते हैं सीधा number 4 की बात करते हैं लेकिन number 4 की बात करने से पहले मैं आपको बता देना चाहता हूँ भी मैं आपको जितने भी laptop बताऊंगा वो वीडियो एक्टिंग के लिए बैस्ट होने वाले अगर आपने आफ्लाइन काम करना है जाक्लासिज बरा लगाने अगर आपने आउनलाइन करना प्रोग्रामिंग करने या कोडिंग करने उसके बाद अगर आपने कोई भी हैवी सॉफ्ट्वर भी यूज करना है आप इसली नॉम्स कर सकोंगे तो बात करते हैं नमबर फो की बात करने नमबर फोग पर यार मैंने रख़्ाय मैं नोट्बुक होरीजन को अगर इस ल आपको एच्टी प्लस वेब कैमरा साथ में फ्री आफ कोस्त देखने को मिलेगा जो कि प्लस पर आजाता अगर आपने आपने आउनलें क्लासे से लगानी है आपके लिए प्लस मैं आपको बता दे जाता हो अगर आपने वीडियो एक्टिंग करने है क्रेटर काम करना है आप कर सकते हो विकर्ज आपको ग्राफिक कार की बात करूं आपको MX 3502GB ग्राफिक कार मिल जाता है 8GB RAM मिल जाते है आउज फाइट एंच जमरेशन के साथ देखने को मिल गा तो स्पैसिफिकेशन के अकॉर्डिन देखा जा है लैप्टव पूरा लोड़ देखते को मिल जा आपको 512GB SSD देखने को मिल जाते है ग्राफिक कार की बात करूं आपको नवीडिया MX 3502GB देखने को मिल जाता है उप्रेशन की बात करूं आपको टैन आवर्स का बेंटरी बैकप पर वाइड कर देता है प्राइस की बात करूं आपको 51,000 के बजट में MI Notebook Horizon देखने को मिल ज भी जाती है लेकिन आपको upgrade करने का option नहीं मिलता तो आप इस चीज को दियान में रखना कि आपको RAM upgrade करने का option नहीं मिलता जो कि सच में मानस पर आ जाता है तो आप देख लेना अगर आपको यह laptop वह सहीं लगदा है आप उसके और जा जा सकता हो अगर आपको 8GB RAM minimum बहुत है यार अगर आपको इतने ही मतलों सही लगती है तो आप इसके और जा सकते हो अगर आपको 8GB RAM नहीं सही आपको कोई काम ऐसा है कि आपको 16GB RAM चाहिए अगर आपको 32GB RAM चाहिए तो आपके लिए ये laptop बिल्कुल भी नहीं बना इसलिए तो मैंने इसको number 4 पर रखा भी आगे बात करते हैं number 3 की number 3 की बात करो number 3 पर यार मैंने रखा एसर इसपायर 5 को सबसे पहले मैं आपको बता देना चाहता हूँ अगर आपको पचास अजार से कम है तो ये laptop आपको 45,000 के बचल में मिल जाता है 45,000 के बचल में आपको specification पूरे loaded मिल जाते हैं बहुत अगड़े specification में आप आपको बताते हैं तो हम सीधी बात करते हैं specification की तो यह डिस्प्ले की बातों को 40 इंच FHD प्लस दिस्प्ले मिल जाती जो की आई-प्रेस पैनल डिस्प्ले प्रोसेसर की बातों को i5 10th generation के साथ मिलता है storage की बात करूं आपको 8GB RAM मिल जाते है expandable आपको 512GB SSD देखने को मिल ज जाता है HDD की speed बहुत बहुत slow होती है ठीक है अगर आप 2GB या 3GB की file transfer करते हो न तो इसको यार आदा गंटा 40 मिन ऐसे लगते है लेकिन SSD में आपको यह चीज़ी नहीं देखने को मिलेगी जो की सच में SSD ही लेनी चाहिए अगर आप data गरा ज्यादा ट्रांसफर करते हो ग्रा specification के साथ देखनी को मिल जाएगा तो यहर में specification मैंने आपको बता दिये Acer Aspire 5 के भी अगर मैं specification के according देखा जो तो बहुत ज्यादा सही है भई आपको 45 तो के budget से लेके 50,000 के budget तक यह laptop देखने को मिल जाते है तो भई अगर आपने office बर के लिए चाहिए student हो पढ़ते हो पढ वीडियो एक्टिंग करने है तो भई मैं आपको recommend करना जाता हूँ आपने 16GB RAM के minimum चल जाना उसको upgrade कर लेना आपके लिए ही benefit होने वाला अगर आप कुछ भी पूछना जाते हो comment section में comment कर सकते हैं जा मैंने link वगरा description box में दिया हुआ है अभी आगे बात करते है number two की तो अभ आपको बता देता हूँ दो laptop के बारे में मैं बात करूँ Acer Aspire 7 की and मैं बात करूँ Acer Nitro 5 की सबसे पहले में आपको दोनों के बारे में clear कर देता हूँ भी अगर आपको office work के लिए चाहिए अगर आपको gaming design नहीं चाहिए तो Acer Aspire 7 आपके लिए perfect deal हो सकता है बट अगर चाहिए अगर आपको gaming design से matter कुछ भी नहीं करता आपको specification loaded चाहिए कि अगर आपने कोई heavy software यूज करना है gaming करना है video acting करना है आपके लिए best होने वाला Acer Nitro 5 पहले मैं कलत बोली लगा था आपके लिए best हो सकता है Acer Nitro 5 आप जा सकते हो Acer Nitro 5 की और वो बहुत जाता तगड़ लैपटाप है तो अगर आपको gaming करना जाते हो मैंने आपको पता दिया अगर आपको office पर के लिए चाहिए मैंने आपको भी बता दिया अभी बात करते हैं दोनों के main specification की थोड़ा से deeply बात कर लेते हैं तो यह display की बातों को 15.6 inch full HD plus display मिल जाती है जो की 16 refresh rate के साथ आती है तो आपको 8GB RAM मिल जाती है अपर ग्रेट आप कर सकते हो 32GB तक प्लस आपको 5GB SSD देखने को मिल जाती है ग्राफिक कार की बातों को GTX 1650 4GB मिल जाता है उप्रेणी से इस तर की बातों को window 10 मिल जाते है प्लस आपको fingerprint वगार भी देखने को मिलेगा बैटरी की बात करूं आपको 7 3.16 फ्लेश्टी प्लस IPS पैनल डिस्प्ले मिल जाती है जो की 16 रिफ्रेश्ट के साथ आती है आप पर सासर की बात करूं इसमें भी आपको AMD राजन 5 देखने को मिल जाती है प्लस आपको 5GB SSD देखने को मिल जाती ग्राफिक कार की बातों को GTX 1650 4GB मिल जाती है उप्रेणी से इससे की बात उनको Windows 10 मिल जाती है आप बैंटरी की बात करूं आपको 6 hours का बैंटरी बैकप परवाइड कर देता है प्राइस की बात करूं आपको 57,000 के बज़ड में इससे नीट्रोफाइब देखने को मिल जाएगा तो यहर मैंने आपको दोनों ही laptop के बता दिये मुझे प 57 आपके लिए perfect deal हो जकता है अगर मतलब अगर आपका budget 50,000 से भी कम है तो अगर आपका budget 45,000 से लेके 55,000 हो जाता है इस price range में Acer laptop बहुत जादा तगड़े हैं तो यहर अभी मैंने आपको top 4 laptop बता दिये जो कि आपके लिए perfect deal हो जकता है अगर आप कोई भी हैवी software यूज़ करना जाते हो पढ़ते हो पढ़ते हो पढ़ाते हो आफिस बर के लिए चाहिए programming करना है coding करना है जागर आपने as a creator काम करना ह दोस्तों के भी दोस्तों को बेतना उनको भी कहतना की चाहिए को गदे सब्सक्राब विडियो को कर दे लाइक और इंस्ताग्राम पिको लिए फॉलो लिंक को बगार आजरा आपको description box में देखने को मिल जागा उसको चाहर कोलना मिलते नाक्स्ट वीडियो मैंने वीडियो क जाओ तेंक य